हेलो गाईज स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल स्टरीविद अमन कुल मी तो आज किस वीडियो में क्लास 10 का आपका सैंपल पेपर देखेंगे जो की सैंपल पेपर हिंदी का होगा जिसमें हम सारी जो आपका सेक्षिन है वो सॉल्फ करेंगे तो सबसे पहले सेक को दो मिनेट नहीं लगेंगे उससे पहले हम इसे पढ़ भी लेंके तो इस गध्यांच को पढ़ना कोशिंस के आंसर करने हैं शिक्षा दिशावीन युवा पीडी को अपने लक्षे का बहुत कराती है यानि शिक्षा जिनके पास किस पता नहीं होती कि किस डिरेक्शन में हमें अपना पढ़ना अपने गोल को अचीव हड़ना है उन्हें दिशा दिखाती है लक्षे का हमें पता चलता है फिर अपना गोल असली में है क्या परन्तु शिक्षा के वल किताबों तक सिमित नहीं रहने चाहिए अपी तो नयतिक मूले उससे भी उपर होने चाहिए या किताबों में पढ़ते हैं वो तो सही है वाट आपको उसके उपर भी जो मूले है जो बेसिक गोल होता है लाइफ का वो भी आपको सीखना चाहिए आज कल शिक्षा केवल प्रतिध्वन्तिता पढ़ गई है आज कल पढ़ाही में क्या हुआ कॉम्पटिशन बढ़ गया है आगे बढ़ने के लिए लोग अपने नैतिक सिध्धान पूल कर कुछ भी करने के लिए तया रहे हैं लोग चीटिंग वगरा करते हैं ऐसे शिक्षा का भी क्या ही फाइदा है यदि उसे पाकर यवा वर्ब बेकारी को भट्टी में चुलस राओ ऐसे में ना तो खुद का नहीं अपने पार कर बाता है तो वो क्या करता है सुसाइट कर लेता है सुसाइट के बहुत सारे केस आते हैं महा रिशी अर्विन ने कहा था कि यदि तुम्हें पढ़ाई करना है तो मात भूमी के लिए पढ़ाई करो अपने देह के लिए अपने मन और आत्मा को उसकी थी फायदाा एसा खुछ भी है जाए हुए जो विदार्च को सेहुलएति ही विरूद्फ होग değer में सब्सक्रितिक संशकार का भावे आज की सभी जनेरेशन संसपार की संसकार बहुत कम यंकि कावनें कॉडर्च को संसकार के लिए करने लगते हैं अब संसकार नहीं है तो वो बढ़ों की सोच को इतना नहीं मानते और दंगा फसाद करने लगते हैं तो यह आपको पैसेज दे रहा था पैसेज को यह नहीं की पैसेज ही बेकार था तो पैसेज को हमने सीरियस नहीं लिया पैसेज को जैसा भी आपको पढ़न या सांस्कृतिक संस्कारों का भाव तो ये भी हमने पढ़ा अलगा विसाद नहीं करने लगते हैं विद्यारति हो को आगे बढ़ाने का मार्क दिखा रही है प्रतिद्वंदता बढ़ा रही है नैतिक मुल्यों का ज्ञान करा रही है यह तो नहीं करा रही है और देश का विकास कर रही है यह बस प्रतिद्वंदता बढ़ा रही है तो इसमें ख़ा ऑप्शन जो है वो करेक्ट जाएगा नेक्स्ट है यहां पर आपको कथन और कारण का वोशन दे रखा है आज की शिक्षा मुकाबले प्रतियोगता की शिक्षा बन गई है यानि यहां जो आज की शिक्षा है वो प्रतियोगता की शिक्षा बन गई है यानि कॉंप्टिशन होता रहता है यस क्योंकि आज की स्थित तो इसमें आपका गव ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट है आज कल की शिक्षा का उचित उप्योग नहीं हो पा रहा है इस कथन का आपको विकल्प चाटना है तो क्योंकि नैतिक मोलों की भरमार तथा युवा पीडी को उचित तिशा दर्शन या फिर युवा पीड पीडी को विरोजगार के अफसर तथा मानसिक संतोष या इवा पीडी में संस्कार संस्कृतिक संस्कारों का भाव दंगा फसाद था आनेतिक रास्तों का चाहिए तो येस इवा पीडी में संस्कृतिक संस्कारों का भाव है दंगा फसाद है और आनेतिक रास्तों का चाहि मं और चुंच भूरल कर कुछ आगी बढ़ने को लोग क्या कर रहे हैं बहुत परीश्यम कर रहे हैं नहीं दूसरे लोगों का पीछा चोड़ रहे नहीं सिक सिधान बूलकर कुछ भी करने कली का रहे तो यस वह लर्निंग्स भूल चुके हैं और रही क्वा कुछ भी सायू का कंडला खनकता जिंगोरों की खिचुडी पर जान सब भीहर जनकता बीच सुने में बनेले ताल का फैला अतल जल थे कभी आई यहां पर छोड़ देमती दुखी नल बूक व्याकुल ताल से ले मशलियां थी जो पकाई शाप के कारण जली ही वे उचल जल में समाई है अधवी से साथ ताल की सब मशलियां में नहूस काली हल की जिसकी नोक से बीजान मिठी जूँ मुटती सब बयता का चांद किलता जंगलों की रात मिठी रंग मिठी का बदलता नीर का सब पाप धुलता हरे होते पीत उसर स्वस्थ हो जाती मनुझता लाल पथर लाल मिठी लाल कंकर लाल बजरी लाल फुले धंकेवान डांग गाती फाग कजरी तो यह कवीता थी अब इसे अपने पढ़ लिया विससे रिलेटेड़ी कोश्चन है बंजर जमीन के उपचाओं होने की वज़या आपको बताना है सावली सांच का सुझ्जान जंगल की किनारे या फिर ह जमीन हलकी जिसकी नोग से खोड़ जाता है तो यहां पर आपका सकीन ऑप्षिन करेक्ट है यानि गव और करेक्ट है कथन सेकिंड सही है फिर जांज सब भीजड जनकता का आश्यक है बीहड में संगीत बज़ रहा है नहीं जिंगूर की आवाज के मदल संगीत से वन जाज नामक वादियान तो नहीं होगा बीहड में संगीत नहीं होता कुछ संदेन जांज मतलब होता है जिंगूर बीहड यानि होता है बन अचनकता यानि गूंज ना तो यह आपका अप्षिन करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट किस कारण जली हुई मचलिया भी वापस जल मे जली हुई नेक्स्ट कथन और कारण है आपको आंसर करना है राज नल का मचलियों को ताल से निकाल कर पकाना क्यूंकि सुंसान जगल की किनारी सावली बनना तो यह आप देख सकते हैं कथन और कारण अलगी है मतलब सही तो दोनों है बट मैच नहीं कर रहे यानि वह उसकी सही व्याख्या निकारता तो इसमें आपका गव और और करेक्ट है रेक्स्ट कुछिन है इस कविता में किसे लाल रंग का बताया गया है पत्थर तो था मिट्टी को कंकड़ बाजरी को ढाक के वन के फूलों को या प्रियोग सभी को तो पत्थर और मिट्टी को भी बोला कि चार में से आपको यह आपको सेंटेंस दे रखा है वर्षा रुखते ही बादल चट गए संयंक्त वाक्या में बदलना है तो संयंक्त वाक्या में बदलने के लिए हम और का यूज करते हैं तो जैसी वर्षा रुखी वैसी बादल चल गए तो यह संयंक्त का तो नहीं हु जब वर्शा रुकी तब बादल चट गया नहीं यह भी हमारा मिक्षिक हो जाएगा वर्शा रुकी और बादल चट गया वर्शा रुकने पर बादल चट गया तो यह तो हमारा जो सिंपल सेंटेंस होता है उसका हो गया सरल का तो गह ऑप्शन जो है वर्शा रुकी और बाद कहीं पर तो कॉमा होता है तो हम क्या देखते मिक्ष्ण राग्या और लगता वहां लगता तो सहीं दौकर बोल देते तो इसमें आपका का सरल वाक्य यह हो जाएगा और विधान वाचक वाक्य भी नहीं होता कुछ नेक्स्ट, शिक्षक के सामने शात्र शान्त रहते हैं, इसका मिक्षिर रवाक्या आपको दाना है, जब शिक्षक सामने होते हैं तब शात्र शान्त रहते हैं, तो यह हो सकता है, शिक्षक सामने होते हैं और शात्र शान्त होते हैं, तो यह तो अलग-अलग हो गया न, एक य सेंटेंस हो गया और मिख्शक की आते ही चातर शांत जाते हैं पूरा वही संटेंस लिख दिया बस और सेंट वाक्य का ही सरल वाक्य का यह बढ़ा चड़ा के लिख दिया तो आपका जुद का ऑफ्षन है वो ही कर्रेक्ट हो जाएगा वेश्चान कर देंकर पैचानकर नीचे दें सही वाक्य को चुनएं मिक्षर वाक्य चुनने आपको कैसे कहती हो कि विवान नराज नहीं होगा कीसे आप दिख सकते हैं एक sentence को दूसरे sentence से जोड दिया गया तो येस ये mixture वाक्य है next तुमने गलत काम किया इसलिए तुम सजा के हगदार हो तो इसलिए लग गया है तो ये हमारा किसका ये हमारा सहीं तो वाक्य हो जाएगा तो ये mixture वाक्य तो नहीं होगा जब रोहन गर पहुंचा तब उससे याद आया की वे अपनी कताबी गाड़ी में भूल गया तो जब और तब से जोड रहा है यानि ये कौन से मिक्षवाक्य हो गया जब तक विद्वन्स नहीं होत है अगर हम लाइन नहीं जोड़ेंगे तो ये sentence पुरा नहीं किलाएगा तो ये भी मिक्षवाक्य है तो इसमें आपका फर्स्ट थर्ड और फॉर्ट मिक्षवाक्य है यानि आपका जो गव अप्षिन है वो करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट पांचवा कुशन है मैचिंग कर तो यहां पर आप देखिए यह जिस मनुष्य में दयानी किस मनुष्य में दयानी जब तक हम इसे आगे की लाइन नहीं बोलेंगे sentence पूरा नहीं होगा तो यानि यह मिक्षवाक्य है और जापान में चाय पीने की विद्धी को चानो क्याते हैं यानि यह आपका पूरा एक क्या ख़ा रहा है तो यहां पर आप देखिए जो वाज्चे है वो करता वाज्चे यह भी त् Joan को रहे हैने क्रिश्णा सितार बजाती है करं में डाल्याया यानि-कृष्णा की दूरा सितार बजाया जाता है अप उस्छोंट सुनीत विल्यम स्वारा उधघाटन किया गया कड़ता वाच में आपको बदलना यापको करता प्रदान रखना है और जो को को इसे present पेंटेंज करना तो सुनिता विल्यम से उठाटन हुआ ये तो पास्ट को जाएगा नहीं सुनीता विल्यम से उठाटन किया या सुनीता विल्यम सुनीता हुद्वान बैट जायक हुए और प्लवरो जहीए नियक्ट काड़ पकाड़ सकती भाव वाच्चे में मतली उसके बहुत दर्द है इसलिए चल नहीं सकती नहीं वेच चल नहीं सकती क्योंकि उसको दर्द है तो यह हो सकता है बर नहीं दर्द की कारण उसे चला नहीं जाता तो यह वाव वाच्चे का सही वाला रूप है तो इसमें आपका फोर्थ ऑप् साम नहीं किराता तो यहां पर भाव स्पस्ट हो रहा है तो भाव आच्च हो जाएगा फिर निशी द्वारा संदेश भी रहाता है जहां भी द्वारा आजाए वह आपका करम बाच्चे समझ लीजिए और भारत शांती प्रेदेश है वह भारत करता है करत वाच्चे कृत इक हो आपस्ट का सझीन सटांचे किनगे यह तो इक यक्ति हैं घाती तो आप देख सकते हैं जाती और भाव तो होई नहीं सकता लतामगेशर एक लड़की का नाम है तो ये दोनों आप्शन नहीं कटी गया तो का अप्शन और खाberg सुनाँग के अब लता मँगेशर तो स्ट्रेलson ंगर्ण और फ़ आपका करेक्टर रहा है का लिए नहीं कुछ हो राया है तो यह हमारी अकर्मक तUI सब्सक्राइब आपड़ना नहीं पेड़ी तो उसे सब्सक्राइब आपके कंद यह हमारा देश एक वचैना है तो जिनी होगा बहुचन से होगा अप्षिन कर गया यह पूरा ही कट गया नेन पुलिंग यह और पूर और बागी से में तो हमारा ख़ ऑप्षिन करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट कोशिन है यूँ ही कोई प्रधान मंत्री को नहीं मिल सकता इसमें कोई आपको दाने तो कोई भी कोई निश्य नहीं है कोई किसी पर्टिकुलर पंसान का नाम नहीं पता है तो निश्य नहीं होगा आ निश्य वाचा होगा तीनों में आ निश्य वाचा के सर नाम है अब correct को हो सकता है प्रधान मंतरी कोई pulling है तो yes thrilling वाला option जो है वो cut जाएगा यहां से यह thrilling वाला भी यहां से cut गया अब यह वचा और यह वाला वचा अब कोई प्रधान मंतरी प्रधान मंतरी क्या बहुत साही होते है नहीं एक ही होता है तो एक वचिन आपका correct जाएगा बहुँ वचिन वाला भी cut जाएगा तो first का option आपका correct जाएगा next question ए सूर्श решил दसवी कक्षा में पढ़ता है अब दसवी में पढ़ता है दसवी क्या है दसवी appreciation थो यह विशेशन कंहां तक तो भावर्ति सूचक क्या होता है कर्म सूचक क्या होता है तो उसे छोड़ दो, next है सूरज, सूरज क्या है, स्ट्रिलिंग तो नहीं हो सकता तो स्ट्रिलिंग आले, option को भी काड़ दो, next, इसमें एक वेशन कक्षा- विशेश्ष है, एक्वेशन राकेश तो इसमें है यह तो यह घुआ ऑप्षिन भी कड़ गया आपका तो अगर यहां पर पुलिंग लिखा भी हो तब यह कड़ाया कोई कि राकेश जो है वो विशेश्शे इसमें नहीं है राकेश कुछ ही रही नहीं आपके और यहां पर कक्षा किरिया है करिया क्रिया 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 क् अब कृत वाच्चे यहां पर बाकी सारा सेम ही है हमने स्टार्टिंग में अंतर उता दिया है सकर्मक रिया नहीं हो सकती अकर्मक रिया है तो आपका को ओप्षिन गरेक्ट है अब यहां पर अलंकार दे रखें हैं पहला है सैस किरन जो सुरज दिपाई देखी लिलार सो फिप जाता है इसमें कौन सालंकार है याई किरन को देख के सूरज होता है वो छिप जाता है यानि इसका एक पूरा डीप मीनिक है अतिश्य्यक्ति आलंकार है यानि बढ़ा चड़ा के मूलते नेक्स देक प्राची यकल ह distribution को देखो इसमें अलंकार क्या है तो मान तुलना करा गया है तो यहां पर मान भी करन अलंकार होगा नेक्स किस अलंकार में उपमे में उपमान की संभावने होती है तो यह विक्षा अलंकार में होती है उपमे में उपमान की संभावना उपमे का क्या अर्थ होता है यानि जिसकी तुलना की जाए वो उपमे होता है और जिससे तुलना की जाए वो उपमान होता है नेक्स्ट बार सेवन्त कोशन आप इस पैसेज को आपको पढ़ना है बुक का पैसेज आपको दे रखे है तो हम जल्दी से इसे पढ़ लेंगे बार बार सूसते क्या होगा उस कौम का यानि उस देश का जो अपने देश की खातिर गर ग्रैसी जवान जिन्दगी सब कुछ हो होम देने वालों पर भी हस्ती है यानि वो उस पर हस्ते थे इसका ही उटा रहे है और अपने लिए बिखने के मौके तूनती है दुखी हो जाए 15 दिन बाद उसी कबजे से गुजरे कबजे में गुषने से पहली ख्याल आया कि कबजे की इरदे स्थली में सुभाश की प्र करेंगे में सीधे निकल जाएंगे और ड्राइवर से रोडी यह भी कह दिया था कि चुराइब पर रुखना मत जैसे हर बार रुखते थे आज बहुत काम है पाल आगे कहीं खालेंगे अब यहां पर इससे रिलेटिड कोशिन है हालदर साथ दुखी क्यूं थे क्याप्टन मर गया था इसलिए नहीं सुभाज की प्रतीमा के आँखों पर चश्मा नहीं होगा नहीं मतलब यह दोनों को मिला के हमें बताना तो कुछ लोग की खातिर अपना सर्वस बलिदान देनों पर हाले हसते लोग तो यह वह इसलिए दुखी थे क्यूंकि जो पान वाला था वह कैप्टन मर गया और उस पे वह हस रहा था नेक्स अपने लिए बिखने के मौके डूनते हैं कौन स्वार्थी और मतलबी लोग देश पक तो नहीं डूनेगे ना बिखने के मौके कज़रे में रहने वाले किसी पटिकलर लोग को भी नहीं बोला है देशी खातिर अपना सब 15 दिन बाद 12 वर्ष बाद तो वह 15 दिन बाद वारा गुजरे थे नेक्स्ट हालदार साहब ने क्या सोचा था मास्टर चेश्मा लगाना भूल गया कैप्टन चेश्मा वाला मर गया कि आज मूर्ती की तरफ नहीं देखेंगे तो यह सुना ने यह सोचा कि वह आज मूर्ती क्या होतह है घ्राएक अतिन प्रेयन होगा और रिदे में रहने वाले ने ओंदेखेंगे होता है यह इन यहां पर आपको किसी बी चैप्टर से दो कोेसिन दे रखें कि अधिर बगक की पतो हुँ अपने हाई के साथ जाने की तयारी को तयार नहीं थी क्यों नहीं तैयर्ह का ग्यान था तो येस उसे था नेक्स्ट उसे अपने ससुर के प्रती अपार श्रद्धा तो येस हो था वे अपने ससुर की सेवा को अपना धर्म समझती थी तो यह हम कैसे तें कि वो तीनों ही कारेंट थे प्रयोक सभी कारेंट थे कि वो नहीं जाना चाहती थी नेक्स्ट मानव जीवन पर कभीर पंथ का क्या प्रभाव करता है तो कभीर पंथ मनिश्य को सांसकारिक आकरशणों से दूर रखने की प्रेणा देते हैं तो यस ये बोलते हैं वो वे मानव के अंदर असत्य छलकपट का विकास करते हैं नहीं वे इश्या द्वेश और जलन मोह माया अफगणों का अपनाने की प्रेणा देते हैं नहीं कभीर पंथ के अनुसा है मनिश्य को स्वार्त और लालच का अपनाना चाहिए नहीं ये तीनों ही वो नहीं बोलते हैं अब यहाँ पर आपको आपकी पोयम से दे रखा है नाम लक्षन पश्यराम संबाथ से इसे आपको बढ़ना है नाथ संबुदन बंजनी आरा होई के एक दास समारा ऐसन कहा कहन के नमोही सुने रिसाइ बोले मनकोही सेवको सोजो करी सिवकाई अरी करनी करी अरी लराई सुनो राम जेही सिवधन तोरा सहज सबाव समसो रिप मोरा सो बिलगाओ पिहाईक समाजा नाता मारे जेही सब राजा सुनी मुनी वच लखन मसकाई बोले परसुधारी अफमाने बहु धनी तोरी लरिकाई कभू न असी रिसके निगराई यही गंधनों पर ममता के हूँ हे तू सिन रसाई के बिर्गलकर के तू रेने पबालक कालबस बोहलत तोही न संभार धनु ही संत्रिपुधार यह बंदिल सकल संसार अब यह हमने पढ़ लिया इसके हम आंसर करते हैं धनुष के तूट जाने पर श्री राम ने पश्राम से कहा क्या गा इस धनुष को तोड़ने वाला आपका ही कोई दास होगा यह धनुष मैंने तोड़ा है यह धनुष मैंने नहीं तोड़ा है यह धनुष आपके किसी स्रत्रों ने तोड़ा है तो यस उन्होंने ये गाता है इस धनुश को तोने वाला आपका कोई दास होगा शीराम के वच्छनों से परीचर मिलता है उनकी विने शीलता का यस उनकी निर्भ्यता का यस देन नेक्स्ट उनकी सत्य प्रितागा और इन सभी गणों का तो यह सारे गणों में थे और इन सभी गणों का में परीचर मिलता है नेक्स्ट सेवकू सोजो करें सेवकाई इसमें यह पंक्ति किसकी द्वारा कही गई है शीराम की दौरा लक्षमन की दौरा पशिराम की दौरा ये विश्मा मित्र के दौरा तो ये पशिराम ने करा है कहा है जब लक्षमन कहते हैं कि हम आपका ही कोई बालक होगा आपका ही कोई सेवक होगा जिसने ये तोड़ा है तो पशिराम कहते हैं सेवक बहुत है जो सेवक ह हुप सेवा हमारी करते हैं यह क्या हमारा दरश्तोर देते तो यह पष्षि राम नेना है नेक्स पश्राम में साल लख्षमन वश में है कर它 तो उने लक्षमाजी जवाब दे तो वह पश्राम गुस्से में कि लक्षमाज मिथ्यू के श्रमाइज उसे मिलेगी अब नेक्स्ट यहाँ पे एक वर्ड है प्रयोक त्रिपूर आरी इसका संदीव चेज होगा त्रिपूर प्लस अरी क्योंकि हमारा संदीव चेज है त्री कुछनी होता हमारा त्रिपूर और री कुछनी होता फिर त्रिपूर राधी कुछनी होता त्रिपूर और अरी दोनों लगें पैसेज के हैं गोपयों की वाक चातुरे की शिष्टा है क्या निर्भिक्ता सुष्ट्वाधिता व्यांगात्मक और यह सब ही त्येश कये तीन यों निग्यों के है तुम मुझे से भलीदान करने की हमें यह उज दाइंगा ये नारा अब यहां पे हमने पूरा चाप्ट जो हमारा सैंपल पे बढ़ता उसका फॉर्स्ट हाफ यानि सक्षन ए कम्पेट कर लिया है सक्षन जो सक्षन है वो हम अपनी नेक्स वीडियो में करेंगे तो चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब जब करें वीडियो अच्छ लगे तो इसे लाइक करें और दोसके साथ शेयर जब करें थैंक्स वोटिंडियो पेबे गाइस